हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको कब्ज़ यानी Constipation के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। Constipation यानी कब्ज़ यानी खुलकर फ्रेश नहीं होना, यानी टाइट लैट्रिन होना, रोजाना फ्रेश नहीं होना, जोर लगाकर फ्रेश होना। आजकल कब्ज़ की परेशानी बच्चों, वयस्कों और बुजुर्गों सभी में बहुत ज़्यादा पाई जाती है। कब्ज़ की समस्या को अगर समय पर ठीक नहीं किया जाए तो गैस की परेशानी हो सकती है। इससे सर दर्द हो सकता है, छाती दर्द हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, कमर दर्द हो सकता है, उल्टी वगैरह आना, चक्कर आना, भूख नहीं लगना, कमजोरी होना, काम में मन नहीं लगना और बवासीर की परेशानी हो सकती है। अगर आपको कब्जियत Constipation है तो आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए, टाइमिंग खाने की व्यवस्थित करनी चाहिए, तली भुनी चीज़ें, ऑयली चीज़ें कम खानी चाहिए, नमक मसाले, fast food, packed food, fatty food से जो सारी चीज़ें वो सब कम खानी चाहिए, मैदे से बनी चीज़ें कम खानी चाहिए, चाय कॉफ़ी वगैरह का कम उपयोग करना चाहिए। अगर स्मोकिंग या ड्रिंकिंग करते हैं तो वो बंद करना चाहिए। खाने में हरी पत्तेदार सब्जियां, फल, सलाद, साग, जूस, घर का सिंपल खाना खाना चाहिए। बच्चों को बाहर की चीज़ें कम देनी चाहिए। व्यायाम या योगा करना चाहिए। बच्चों को फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए। बुजुर्गों को वॉकिंग करनी चाहिए। बच्चों को वॉशरूम में बैठने की आदत बनानी चाहिए। जो लोग ज़्यादा दवाइयों का सेवन करते हैं उन्हें दवाइयों के बीच थोड़ा गैप करना चाहिए। अगर इतना सब करने के बाद भी कब्ज़ की समस्या ठीक नहीं है तो अपने डॉक्टर को दिखाकर ये पता करना चाहिए कि कब्ज़ की समस्या किसी और बीमारी की वजह से तो नहीं है। मनोरोग की जैसे साइकेट्रिक जो दवाइयाँ खाते हैं लोग, या नींद की दवाइयाँ खाने वाले लोगों में, या ज़्यादा लेटे रहने वाले लोगों में, या ओल्ड एज के जो बुजुर्ग होते हैं उनमें भी कब्ज़ की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। आजकल थायराइड के मरीजों में भी कब्ज़ की परेशानी कॉमन होती है। दवाइयों से जो Habitual Constipation होता है, कब्ज़ की जो आदतन परेशानी है, उसको सिर्फ नियंत्रित किया जा सकता है, मगर सावधानियों से इसे खत्म किया जा सकता है। ईसबगोल है, पपीता है, खीरा है, साग है, सत्तू, चुकंदर वगैरह काफ़ी उपयोगी चीज़ें मानी जाती हैं कब्ज़ को ठीक करने के लिए। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, बेल के आइकन को प्रेस करें जिससे नए नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहे। आज के लिए बस इतना ही। जल्द मिलते हैं एक नए टॉपिक और नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। Thanks for watching this video.